Hello friends, welcome to Indian study. Indian study पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए Gk का टेस्ट लेकर के आया हूं, जो कि आपके आने वाले एग्जाम यूपी जेल वार्डर के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, क्योंकि लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चंस पूछूंगा और उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना होगा। साथ ही साथ इस वीडियो की पीडीएफ डिस्क्रिप्शन में Telegram चैनल का लिंक दिया हुआ है, वहां से आप प्राप्त कर लीजिएगा। सारी पीडीएफ बिल्कुल आपको फ्री में प्रोवाइड करवाई जाती हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन, त्रिपिटक निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो अगर हम बात करें त्रिपिटक की, तो त्रिपिटक निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा बौद्ध धर्म से। जी हाँ दोस्तों, बौद्ध धर्म की शिक्षाओं का जो संकलन है ये त्रिपिटक में किया गया है और त्रिपिटक जो है ये बौद्ध धर्म से ही संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बांग्लादेश में गंगा को किस नाम से जाना जाता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी बताइए बांग्लादेश में गंगा को किस नाम से जाना जाता है? तो बांग्लादेश में गंगा को हम किस नाम से जानते हैं? आप सभी लोग जानते हैं, पद्मा के नाम से जानते हैं। गंगा नदी उत्तराखंड राज्य के उत्तरदायी जिले में गोमुख के निकट गंगोत्री हिमनद से निकलती है। देवप्रयाग के ऊपर इसे भागीरथी कहा जाता है। मैदानों में गंगा और बांग्लादेश में इसे पद्मा के नाम से जाना जाता है। आप ये सभी जानते होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश की सांस्कृतिक परंपरा में पूरन भगत निम्नलिखित में से क्या है? पूरन भगत क्या है ये हमसे पूछा गया है। तो पूरन भगत जो है ये एक लोकगीत है। दूसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट। भारत के किस राज्य की तटीय सीमा सबसे अधिक लंबी है? ये भी बहुत सिंपल क्वेश्चन है। तो भारत में गुजरात राज्य की जो तटीय सीमा है ये सबसे लंबी है, ठीक है ना, जबकि गोवा राज्य की तटीय सीमा सबसे छोटी है। और दक्षिण भारतीय राज्यों की अगर हम बात करें तो सबसे बड़ी तटीय सीमा वाला जो राज्य है वो है आंध्र प्रदेश, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, सरकारी आयोग निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो सरकारी आयोग का जो संबंध है ये केंद्र व राज्य संबंध से है, ठीक है ना। 24 मार्च 1983 को केंद्र और राज्यों के मध्य मधुर संबंध स्थापित करने के लिए सरकारी आयोग की स्थापना की गई थी, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, अभिनव भारत की स्थापना किसने की थी, ये हमसे पूछा गया है। तो अभिनव भारत की जो स्थापना है ये किसने की थी? तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा BD Savarkar. BD Savarkar ने की थी अभिनव भारत की स्थापना। तराइन का प्रथम युद्ध निम्नलिखित में से किसके मध्य लड़ा गया? तो जो तराइन का प्रथम युद्ध है आप सभी लोग जानते हैं ये पृथ्वीराज चौहान और मोहम्मद गौरी के बीच लड़ा गया था, ठीक है ना, जिसमें पृथ्वीराज चौहान की जो है वो जीत हो जाती है, मोहम्मद गौरी हार जाता है। लेकिन तराइन का एक साल बाद दोबारा युद्ध होता है जिसमें पृथ्वीराज चौहान हार जाता है और मोहम्मद गौरी जीत जाता है, समझ रहे। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलें।
और तराइन का जो प्रथम युद्ध है ये 1191 में हुआ था और दूसरा एक साल बाद ही 1192 में हुआ था, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, पृथ्वी पर मौसम परिवर्तन का क्या कारण है? तो पृथ्वी पर मौसम परिवर्तन का जो कारण है, पृथ्वी का परिक्रमण तथा अपनी धुरी पर झुकाव। पहला ही ऑप्शन आपका बिल्कुल क्या है, करेक्ट है। दाढ़ी बनाने के लिए कौन से दर्पण का उपयोग किया जाता है? तो दाढ़ी बनाने के लिए हम कौन से दर्पण का उपयोग करते हैं? अवतल दर्पण का। पहला ही ऑप्शन आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा बच्चों, करेक्ट हो जाएगा। विवेकानंद शिला स्मारक कहाँ पर है? जल्दी बताइए, विवेकानंद शिला स्मारक कहाँ पर है? तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा कन्याकुमारी में। चौथा ऑप्शन करेक्ट। भारतीय संविधान का आर्टिकल या अनुच्छेद 340 किससे संबंधित है? तो अनुच्छेद 340 पिछड़ा वर्ग आयोग से संबंधित है। उच्चतम न्यायालय के निर्देश पर भारत सरकार द्वारा एक संवैधानिक निकाय के रूप में 1993 में किया गया था। राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग की स्थापना की गई थी और इसे अनुच्छेद 340 पिछड़ा वर्ग आयोग से ही संबंधित है। अम्ल वर्षा निम्नलिखित में से किस वायु प्रदूषण के कारण होती है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि जो ताजमहल है वो अम्ल वर्षा का ही परिणाम है कि जो पीला पड़ता जा रहा है। तो अम्ल वर्षा किसके कारण होती है? नाइट्रस ऑक्साइड और सल्फर डाइऑक्साइड के कारण। तीसरा ऑप्शन करेक्ट। निम्नलिखित में से कौन सा अपशिष्ट पर्वत भारत के उत्तर पश्चिम में स्थित है? तो कौन सा अपशिष्ट पर्वत भारत के उत्तर पश्चिम में स्थित है? तो वह है आपका अरावली। पहला ही ऑप्शन करेक्ट। निम्नलिखित में से किस या किन का उपयोग जैव उर्वरक के रूप में किया जाता है? तो जैव उर्वरक के रूप में किन का प्रयोग किया जाता है? आजोला का भी करते हैं हम, नील हरित शैवाल का भी करते हैं, अल्फा अल्फा का भी करते हैं, ये सभी का प्रयोग करते हैं। चौथा ही ऑप्शन आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से फ्यूरर के नाम से किसे जाना जाता है? तो फ्यूरर की जो उपाधि है वो किसे दी गई थी? ये एडोल्फ हिटलर को दी गई थी। एडोल्फ हिटलर को फ्यूरर के नाम से जाना जाता है। 30 जनवरी 1933 में जर्मनी का चांसलर बना था। कौन? Adolf Hitler। और वह नाजीवाद का जनक तथा मीन कैम्प जो आपकी पुस्तक है ये हिटलर की ही आत्मकथा है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, थीन डैम परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो थीन डैम परियोजना जो है ये रावी नदी पर स्थित है। पहला ऑप्शन आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। ये पंजाब राज में है, ये भी आप याद कर लीजिए। लोधी वंश का अंतिम सुल्तान कौन था? तो लोधी वंश का जो अंतिम सुल्तान था वो कौन था? तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा इब्राहिम लोधी, ठीक है। सिकंदर लोधी का उत्तराधिकारी था ये इब्राहिम लोधी। बाबर इब्राहिम लोधी को हरा देता है और ये रणभूमि में मारा जाता है। कौन? इब्राहिम लोधी।
तो लोधी वंश का जो अंतिम शासक है वो इब्राहिम लोधी था। बाबर इसे मार देता है, फिर मुगल सत्ता की स्थापना होती है। योजना आयोग का प्रथम अध्यक्ष कौन था? तो योजना आयोग का प्रथम अध्यक्ष था जवाहरलाल नेहरू। दूसरा ऑप्शन जो है वो आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि योजना आयोग अब नीति आयोग बन गया। पहले योजना आयोग के जो अध्यक्ष थे वो प्रधानमंत्री होते हैं और पहले प्रधानमंत्री हमारे जवाहरलाल नेहरू ही थे, इसलिए योजना आयोग के प्रथम अध्यक्ष भी यही कहलाएंगे। औरंगजेब ने निम्नलिखित में से किस सिख गुरु को मृत्युदंड दिया था? तो आप सभी लोग जानते हैं किस गुरु को दिया था, वह दिया था गुरु तेग बहादुर को। औरंगजेब ने सिखों के प्रति संकीर्ण धार्मिक दृष्टिकोण अपनाया था। उसने सिखों के नौवें गुरु, ये जो तेग बहादुर थे ये नौवें गुरु थे, नौवें गुरु तेग बहादुर को मुस्लिम धर्म न अपनाने के कारण उन्हें मृत्युदंड दिया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी गर्म जलधारा है? तो क्यूरोसिया प्रवाह जो है ये एक गर्म जलधारा है। तीसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट। PSLV का फुल फॉर्म आपको बताना है कि PSLV का फुल फॉर्म क्या होता है। तो PSLV का जो फुल फॉर्म होता है वो होता है आपका पोलार सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल, यानी कि पहला ही ऑप्शन आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। एथलीट को तत्काल ऊर्जा देने के लिए क्या प्रदान किया जाता है? तो आप सभी लोग जानते हैं कि एथलीट को तत्काल ऊर्जा देने के लिए क्या देते हैं हम उसे, ग्लूकोज देते हैं। पहला ही ऑप्शन करेक्ट। उत्तर प्रदेश राजस्व परिषद का न्यायिक मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो उत्तर प्रदेश राजस्व परिषद का जो न्यायिक मुख्यालय है ना, ये इलाहाबाद में स्थित है। दूसरा ऑप्शन करेक्ट। कर्क रेखा निम्नलिखित में से किस राज्य से होकर नहीं गुजरती? पहले तो आप ये जान लो कितने राज्यों से होकर गुजरती, 8 राज्यों से। इसकी ट्रिक भी है, गरम चत्त झाड़ पर मित्र। गा से हो गया आपका गुजरात, रा से हो गया आपका राजस्थान, मा से हो गया आपका महाराष्ट्र, गरम छत, छत से हो गया छत्तीसगढ़, झाड़, झाड़ से हो गया आपका झारखंड, झाड़ पर पा से हो गया आपका पश्चिम बंगाल, झाड़ पर मित्र, माँ से हो गया मिजोरम और त्रा से हो गया आपका त्रिपुरा। हो गया ना खत्म। अब कौन से नहीं आए इस ट्रिक में? आपको उड़ीसा देखने को नहीं मिला होगा इस ट्रिक में, तो तीसरा ही ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट। ठीक है ना। निम्नलिखित में से कौन मौलिक अधिकारों का रक्षक होता है? तो मौलिक अधिकारों का जो रक्षक है वो कौन होता है? आप सभी लोग जानते हैं मौलिक अधिकारों का रक्षक हमारी न्यायपालिका होती है। पहला ही ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट। तंजोर के बृहदेश्वर या राजेश्वर मंदिरों को किसने बनवाया था? तो तंजोर के राजेश्वर मंदिरों का जो निर्माण है ये किसने करवाया था? ये चोल डायनेस्टी ने करवाया था, यानी कि इस क्वेश्चन का दूसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। पानीपत का तृतीय युद्ध निम्नलिखित में से किसके बीच लड़ा गया? पानीपत का जो तीसरा युद्ध है किसके बीच लड़ा गया था? तो पानीपत का जो तीसरा युद्ध है ये लड़ा गया था आपका अहमद शाह अब्दाली और मराठों के बीच। कब लड़ा गया था? ये 1761 में लड़ा गया था। ठीक है ना। इसमें क्या हुआ था, मराठों की जो है वो हार हो गई थी।
गद्दी जनजाति कहाँ निवास करती है? तो अगर हम बात करें गद्दी जनजाति की तो ये हिमाचल प्रदेश में निवास करती है। पहला ऑप्शन करेक्ट। लोसांग उत्सव किस राज्य से संबंधित है? तो लोसांग उत्सव जो है ये किस राज्य से संबंधित है? तो आपका सही आंसर हो जाएगा सिक्किम। पहला ही ऑप्शन करेक्ट है। अफगानिस्तान की संसद का नाम क्या है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो अफगानिस्तान की जो संसद का नाम है वो है आपकी सोरा। दूसरा ऑप्शन करेक्ट। वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से किस राज्य का जनसंख्या घनत्व सबसे अधिक है? जनसंख्या घनत्व की बात हो रही है तो सबसे अधिक जनसंख्या घनत्व वाला राज्य कौन सा है? बिहार। तीसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जबकि सबसे कम जनसंख्या घनत्व वाला जो राज्य है वो है अरुणाचल प्रदेश, तो वो भी आपको पता होना चाहिए। अच्छा, ये आंकड़े 2011 की जनगणना के अनुसार हैं। कनाडा की राजधानी क्या है? आप सभी लोग जानते हैं, सिंपल और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। कनाडा की राजधानी है ओटावा। चौथा ऑप्शन करेक्ट। फ्लोरेंस नाइटिंगेल को निम्नलिखित में से किस प्रसिद्ध नाम से जाना जाता है? फ्लोरेंस नाइटिंगेल को तो किस नाम से जानते हैं फ्लोरेंस नाइटिंगेल को? तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा लेडी विद the lamp, यानी कि पहला ही ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट। अनाधिकारित व्यक्ति द्वारा सुरक्षित डाटा तक पहुंचने को क्या कहते हैं? तो इस प्रक्रिया को हम कहते हैं स्पूफिंग। क्या कहते हैं? स्पूफिंग। दूसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। सार्वभौमिक मानवाधिकार घोषणा पत्र का कौन सा अनुच्छेद मानव के दुर्व्यवहार एवं बलात् श्रम का प्रतिषेध करता है? तो कौन सा अनुच्छेद करता है? अनुच्छेद 4। दूसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। छोटे छोटे राज्यों की मांग फिल इन the blanks खतरा पैदा करती है। तो छोटे छोटे राज्यों की जो मांग है वो किस प्रकार का खतरा पैदा करती है? राष्ट्रीय एकता एवं अखंडता के लिए। पहला ही ऑप्शन आपका बिल्कुल क्या है, करेक्ट हो जाएगा। रमन मैग्सेसे पुरस्कार किस देश के द्वारा दिया जाता है? तो आप सभी लोग जानते हैं कि रमन मैग्सेसे जो पुरस्कार है ये फिलीपींस देश के द्वारा दिया जाता है। दूसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। लास्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश में पंडित दीनदयाल उपाध्याय पशु चिकित्सा विज्ञान विश्वविद्यालय एवं गौ अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? तो इस क्वेश्चन का आंसर जो है वो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि उत्तर प्रदेश में पंडित दीनदयाल उपाध्याय पशु चिकित्सा विज्ञान विश्वविद्यालय एवं गौ अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसलिए आप इस क्वेश्चन का आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में देंगे। तो दोस्तों फिलहाल की वीडियो में तो सिर्फ इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं रोजाना इसी तरह की वीडियोस आप लोगों के लिए लाता रहता हूँ। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।